दिल्ली केजरीवाल पर हुए हमले पर bjp आई सामने और ऐसे में अरविंद केजरीवाल पर नहीं हुआ कोई हमला। ये bjp का बयान सामने आया और कहा कि ये जन विरोध है जो प्रचार शुरू करने होने से धीरे धीरे बढ़ा है और ऐसे में आप और उनके विधायक व्यापक एंटी इनकम्बेंसी से घिरे हैं। दिल्ली वाले अब सड़क पर उतरकर विरोध कर रहे हैं। बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, अरविंद केजरीवाल पर नहीं हुआ कोई हमला, ये bjp का बयान सामने आया और ऐसे में केजरीवाल पर हुए हमले पर bjp सामने आई है और ऐसे में अरविंद केजरीवाल पर नहीं हुआ कोई हमला और ये जन विरोध है जो प्रचार शुरू होने से धीरे धीरे बढ़ रहा है। आप और उनके विधायक व्यापक एंटी इनकम्बेंसी से घिरे हैं और ऐसे में दिल्ली वाले अब सड़क पर उतरकर विरोध भी कर रहे हैं। बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं दिल्ली से इस वक्त के बड़ी खबर, जहां पर केजरीवाल पर हुए हमले पर bjp सामने आई है और ऐसे में अरविंद केजरीवाल पर नहीं हुआ कोई हमला, ये bjp ने कहा और ये जन विरोध है जो प्रचार शुरू होने से धीरे धीरे बढ़ रहा है। बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, केजरीवाल पर हुए हमले पर bjp सामने आई है। और वहीं ज्यादा जानकारी साझा करने के लिए हमारे साथ रिया राय जुड़ चुकी है। रिया, केजरीवाल पर हुए हमले पर भारतीय जनता पार्टी अब सामने आई है और ऐसे में अरविंद केजरीवाल पर कोई हमला नहीं हुआ, ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के बयान सामने आ रहे हैं और कहा कि आरोप भी लगाया कि ये जन विरोध है जो प्रचार शुरू होने से धीरे धीरे बढ़ रहा है। और क्या कुछ ज्यादा अपडेट?
जी बिल्कुल सोनिया, क्योंकि राजधानी दिल्ली में विधानसभा चुनाव का आगाज बेहद ही जल्द होने वाला है और इसे देखते हुए आम आदमी पार्टी के जो तमाम नेता हैं वो रोजाना स्तर पर अलग अलग जो विधानसभा हैं उनमें पदयात्रा का आयोजन कर रहे हैं, पदयात्रा निकाल रहे हैं और उस पदयात्रा में खासकर इस बात का ध्यान रखा जा रहा है कि जनता के समक्ष किस तरीके से पहुंचा जाए और जो बीता कार्यकाल रहा है उसमें पार्टी ने किस तरीके का एक जो सकारात्मक मुनाफा है वो जनता को दिया है, इसकी जानकारी जनता को होना बेहद जरूरी है ताकि इस बार जब सरकार बने तो जनता काफी सोच समझकर उनका चुनाव करे।
जी।
एक तरीके से जो पूरा प्रचार प्रसार है उसे आप कह सकती हैं कि विधानसभा आने से पहले ही काफी तेजी से अब चल रहा है। लेकिन इस बीच में इस पदयात्रा में एक बेहद बड़ी खबर सामने आई जिसमें कि ये जानकारी मिली है कि आम आदमी पार्टी से जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं अरविंद केजरीवाल, उन पर बीते दिन पदयात्रा में हमला हुआ, जिस हमले का जो जिम्मेदार है वो आम आदमी पार्टी की तरफ से भारतीय जनता पार्टी को बताया जा रहा है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया साझा की है और सीधे तौर पर यह कहा है कि किसी भी प्रकार का जो हमला है वो भारत आम आदमी पार्टी पर नहीं हुआ है, अरविंद केजरीवाल पर नहीं हुआ है, बल्कि ये एक तरीके का जन विरोध है जो कि प्रचार प्रसार शुरू होते ही अब कहीं ना कहीं पर होने लगा है। क्योंकि अब तक जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल सिर्फ और सिर्फ अपने शीश महल से बैठकर इस बात पर ध्यान देते थे कि दिल्ली की जनता को क्या कमी हो रही है या फिर उसके लिए क्या करना है या किस तरीके का भ्रष्टाचार है, इस पर पूरा पूरा जो योजना है वो कहीं ना कहीं पर तैयार की जाती थी, ऐसा दिल्ली भाजपा का कहना है।
जी।
लेकिन अब जब अपने शीश महल से वो बाहर आए हैं, जेल से वो बाहर आए हैं और सड़कों पर जनता के समक्ष पहुंच रहे हैं, तो उन्हें इस बात का एहसास अब हो जाना चाहिए कि जनता उनका विरोध कर रही है और उसी का नाम देते हुए bjp ने उसको जन विरोध कहा है। और इसी के साथ साथ में कल की जो घटना है उस पर ना सिर्फ दिल्ली bjp बल्कि सांसद कमलजीत सहरावत जो हैं उन्होंने भी जानकारी दी है और ये कहा है कि विकासपुरी में जिस तरीके से मुद्दा बनाया जा रहा है कि वहां पर अरविंद केजरीवाल पर हमला हुआ, बल्कि ऐसा नहीं है, एक प्रकार का जन विरोध है, क्योंकि वहां पर जो लोग थे वो पानी की बोतल लेकर जाते हैं, क्योंकि सोनिया कई बार इस पर भी खबर आ चुकी है और दिल्ली की जनता ने बेहद ही आप कह सकती है जोश के साथ इस मुद्दे को रखा है कि दिल्ली में जो पीने वाला पानी है, एक तो उसकी बेहद ज्यादा कमी है और दूसरा जो पानी आता है वो बहुत ज्यादा गंदा आता है।
जी।
तो वही गंदा पानी लेकर वहां के जो विधायक है उन तक जाया गया, जिसमें कि अरविंद केजरीवाल भी शामिल थे, लेकिन उनके मना कर देने के बाद वहां पर जनता के बीच में आक्रोश आ गया था। तो उसी को देखते हुए bjp का ये कहना है कि अब जनता उनके बीच में जब जब वे जनता के बीच में पहुंच रहे हैं तो अब जनता सीधे तौर पर उन्हें अपनी सारी समस्याओं को दिखा रही है और ऐसा उनके विधायक नहीं मान रहे हैं, तो इस प्रकार से जन विरोध किया जा रहा है।
जी।
तो उन्हें ऐसा लगता है कि भाजपा के लोग हैं और उनका विरोध कर रहे हैं और जिस भी प्रकार का हमला हो रहा है वो भाजपा की तरफ से कराया जा रहा है।
जी। जी रिया राय, अगर बात की जाए तो तमाम तरह के ऐसे मुद्दे हैं, क्योंकि अभी हाल ही में आ, कुछ समय बाद दिल्ली में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में सभी राजनीतिक दल तो एक्टिव मोड पर नजर आ ही रहे हैं और अगर आम आदमी पार्टी की बात की जाए तो जिस तरह से विरोध देखने को मिल रहा है, जो बुनियादी जो आ, मुद्दे हैं उनको गरमाया जा रहा है, लगातार उनका विरोध हो रहा है, प्रदूषण का हो गया है और यमुना में झाग की परत जमना, तमाम ऐसे बुनियादी मुद्दे हैं जिनका जिनका विरोध आम आदमी पार्टी को झेलना पड़ रहा है। तो क्या विधानसभा चुनाव पर इन सब मुद्दों का असर देखने को मिलेगा?
जी बिल्कुल, क्योंकि सोनिया जितने भी मुद्दे हैं वो कहीं ना कहीं पर दिल्ली विधानसभा में दिल्ली की जनता से जुड़े हुए हैं और ये सारे ही मुद्दे बेहद ही आम जरूरतों से रूबरू रखते हैं, क्योंकि दिल्ली में पानी की समस्या हो, जलभराव की समस्या हो, सीवर लीकेज की दिक्कत हो या फिर इसके अलावा स्वास्थ्य की चरमराती व्यवस्थाएं हो, अस्पतालों में मेडिकल का इंफ्रास्ट्रक्चर हो या फिर स्कूलों में मिलने वाली शिक्षा का हाल हो, ये सारे ही सारे जो मुद्दे हैं वो कहीं ना कहीं पर एक सरकार की बड़ी जिम्मेदारी बनती है और इन सारे ही मुद्दों पर जो विपक्ष है उसने बेहद सारे जो भ्रष्टाचार के आरोप है वो जनता के सामने लाकर रख दिए हैं।
जी। हम्म। जी।
तो ऐसे में आम आदमी पार्टी को जनता के बीच में अपना विश्वास दोबारा से उस तरीके से बनाना, उस तरीके से जमाना जैसा पहले रहा करता था, वो बहुत ज्यादा आप कह सकती हैं कि एक बहुत बड़ा टास्क है।
जी। हम्म।
लेकिन इन सभी का असर दिल्ली विधानसभा के चुनाव पर भी जरूर पड़ेगा। ऐसा बिल्कुल नहीं कहा जा सकता है कि आम आदमी पार्टी का ग्राफ गिरेगा, लेकिन कहीं ना कहीं पर इस बार जो टक्कर होगी वो तीनों ही दलों में बेहद ही ज्यादा देखने को मिलेगी और जनता का मूड ये तय करेगा कि आखिर इस बार विधानसभा चुनाव ने चुनाव में जनता किसे चुन रही है और वो कितनी जागरूक भी है।
जी। जी, रिया राय, ज्यादा जानकारी साझा करने के लिए आपका धन्यवाद।